Hello students, now welcome to Target Focus one step toward success best learning platform YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो डियर स्टूडेंट्स, हम डिस्कस कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश सामान्य अध्ययन। तो आज हम डिस्कस करेंगे सेशन नंबर फोर्थ। तो हम डिस्कस कर रहे थे जिला कांगड़ा का संक्षिप्त इतिहास। तो वीडियो को पूरा पूरा देखिएगा क्योंकि जितना भी हम डिस्कस कर रहे हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जिस किसी ने भी अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप सभी तक सबसे पहले पहुँच सके। Target Focus आप सभी को प्रोवाइड कर रहा है free video lecture, PDF notes और Target Focus पे आप सभी को हंड्रेड परसेंट सेटिस्फैक्शन होने वाला है। तो कंटिन्यू कर लेते हैं आज के सेशन को। तो प्रीवियस सेशन में हमने डिस्कस किया था राजा जयचंद के बारे में। तो राजा जयचंद को जो है अकबर ने बंदी बना दिया था और उसका पुत्र था वही विधिचंद। तो विधिचंद जो है उस वक्त नाबालिग था और उसको जो है राजा गोविंद चंद जो कहाँ के राजा थे, जसवां के राजा, उनके संरक्षण में विधिचंद को रखा गया था। तो 1585 में जो है राजा जयचंद की मृत्यु हो गई थी। उसके बाद जो राजा बने थे वो बने थे कांगड़ा के राजा विधिचंद। तो आज हम डिस्कस करेंगे राजा विधिचंद के बारे में। तो राजा विधिचंद जो है राजा जयचंद की मृत्यु के बाद राजा बने थे कांगड़ा के, ये बने थे 1585 में। तो राजा विधिचंद जो है ये मुगलों के या फिर अकबर के सख्त यानी अगेंस्ट थे उनके, क्योंकि इन्होंने जो है 1572 में जो है इन इन्होंने जो है राजा विधिचंद ने अकबर के खिलाफ जो है विद्रोह खड़ा कर दिया था, जब राजा जयचंद को जो है अकबर ने बंदी बना दिया था। तो मुगलों के आधिपत्य से जो है पहाड़ी राजाओं के भीतर एक असंतोष की लहर बहुत दिनों से चली आ रही थी। विधिचंद ने जो है इसका लाभ उठाया और उनको संगठित करके और उनका नेतृत्व करके मुगल शासक के खिलाफ जो है 1588 और 89 के बीच जो है बगावत कर ली थी। किसने? राजा विधिचंद ने जो है पहाड़ी राजाओं को एकत्रित करके या फिर उनको संगठित करके उनका नेतृत्व करके 1588 में जो है अकबर के खिलाफ या फिर मुगलों के खिलाफ खिलाफ जो है बगावत शुरू कर ली थी। तो 1585 में अपने पिता जयचंद की मृत्यु के बाद जो है विधिचंद राजा बने और उन्होंने जम्मू और कांगड़ा के बीच राज्यों का एक गठबंधन बनाया और जो है अकबर के खिलाफ जो है बगावत शुरू कर ली थी। तो 1588 में जो है राजा विधिचंद ने गठबंधन बनाया था, परंतु मुगलों के सामने कोई गठबंधन नहीं चलने वाला था। अकबर ने क्या कर दिया भाई, जो राजा विधिचंद द्वारा जो विद्रोह खड़ा किया था उसको दबाने के लिए अकबर ने जैन खान कोका को भेजा, यानी जैन खान कोका को एक भारी सेना देकर जो है कांगड़ा भेजा। वह पठानकोट की ओर से कांगड़ा की ओर बढ़ा और सतलुज तक बढ़ता गया। पठानकोट और सतलुज के बीच वाले भाग के सभी राजाओं ने अकबर की प्रभुसत्ता को मान लिया और तेरह राजाओं ने मुगल दरबार में जाकर सम्राट के प्रति अपनी वफादारी व्यक्त की। इन राजाओं में जो है कांगड़ा के विधिचंद, जसवां के अनिरुद्ध तथा बिलासपुर के राजा ज्ञानचंद भी थे। और अकबर ने जो है इन राजाओं का मान रखा और उनके राज्यों को उन्हें लौटा दिया, परंतु विधिचंद ने जो है अपने पुत्र त्रिलोकचंद को अकबर के दरबार में ही रखा। मुगल दरबार में राजाओं के पुत्रों को रखने की प्रथा अकबर ने ही चलाई थी, जिससे कि ये लोग विद्रोह ना कर सके।
तो क्या कर दिया भाई, राजा विधि चंद ने अपने पुत्र त्रिलोकचंद को जो है सम्राट अकबर के दरबार में बंधक के तौर पर रखा। तो अकबर जो है बंधक के तौर पे राजाओं के पुत्रों को इसलिए रखता था ताकि जो राजा विद्रोह ना कर सके। तो पंद्रह सौ चौरानवे और पचानवे में जसरोटा के राजा के नेतृत्व में एक विद्रोह हुआ, लेकिन कांगड़ा के राजा विधि चंद और नूरपुर के राजा बसु इसमें शामिल नहीं थे। इन्होंने जो है इसमें भाग नहीं लिया था, क्योंकि जो है राजा विधि चंद ने अकबर के सामने 1588 में जो है आत्मसमर्पण कर दिया था और अपने पुत्र त्रिलोकचंद को अकबर के दरबार में बंधक के तौर पर रख दिया था। तो इस विद्रोह को दबाने के लिए जो है अकबर ने मिर्ज़ा रुस्तम कंधारी और शेख फरीद को भेजा और मिर्ज़ा रुस्तम कंधारी और शेख फरीद ने जो है इस विद्रोह को सफलतापूर्वक समाप्त कर लिया या, या फिर सफलतापूर्वक दबा दिया। तो राजा विधि चंद के बाद जो राजा बने थे वो थे त्रिलोकचंद। ये बने थे 1605 ईस्वी में। 1605 ईस्वी में जो है जहांगीर भी दिल्ली की गद्दी पर बैठा था। तो ध्यान दीजिएगा, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि कांगड़ा का कौन सा राजा उस समय गद्दी पर बैठा था जिस वक्त जहांगीर गद्दी पर बैठा, यानी जहांगीर जो है दिल्ली की गद्दी पर बैठा था 1605 में, और त्रिलोकचंद भी जो है 1605 में राजा बना था। तो जब 1605 ईस्वी में जहांगीर दिल्ली की गद्दी पर बैठा था तो पहाड़ के कई राजा उसे बधाई देने के लिए दिल्ली आए थे और उसमें जो है कांगड़ा का राजा त्रिलोकचंद भी शामिल था। तो जहांगीर ने जो है सभी राजाओं का मान किया, परंतु उसने जो है गुप्त रूप से आदेश दिया कि त्रिलोकचंद को जो है पकड़कर बंदी बना दिया जाए। तो इसके पीछे की कहानी क्या है भाई, उसको जान लेते हैं पहले। तो ध्यान दीजिएगा, राजा विधि चंद ने जो है त्रिलोकचंद को अकबर के दरबार में रखा था। तो अकबर का पुत्र यानी जहांगीर जब छोटा था तो त्रिलोकचंद भी छोटा था, यानी उन दोनों का जो बचपन है ये साथ में बीता था। तो देखो ध्यान से, कांगड़ा के लोगों के पास एक कहानी है कि जब सलीम यानी जहांगीर और त्रिलोकचंद दिल्ली में एक साथ थे तो उसके पास एक तोता था। किसके पास था भाई? त्रिलोकचंद के पास एक तोता था जिसे सलीम ने अपने पास, जिसे जो है सलीम अपने पास रखना चाहता था। उसने जो है त्रिलोकचंद से उस तोते को मांगा, परंतु त्रिलोकचंद ने उसे देने के लिए इनकार कर दिया था। परिणाम स्वरूप जो है जहांगीर ने सम्राट बनते ही कांगड़ा पर आक्रमण कर दिया था। एक कहानी ये थी। और कांगड़ा के इतिहास में वर्णित है कि जब राजा त्रिलोकचंद गद्दी पर बैठा, यानी 1605 ईस्वी में गद्दी पर बैठा, तो राजा त्रिलोकचंद ने जो है अपने नाम के सिक्के निकालना शुरू कर लिए थे। यानी त्रिलोकचंद ने जो है अपनी अपनी मुद्राएं चालू की, तो जिसके कारण जो है जहांगीर उसे क्रोधित हो गया, उसके इस व्यवहार से क्रोधित हो गया और उसे दंडित करने के लिए जहांगीर ने सेना भेजी।
और नगरकोट यानी कांगड़ा पर आक्रमण कर दिया। तो जब 1612 ईस्वी में जहांगीर ने कांगड़ा पर आक्रमण किया तो उस आक्रमण में जो है त्रिलोकचंद की मृत्यु हो गई और उसके बाद जो राजा बना वो बना था हरिचंद सेकंड, यानी हरिचंद द्वितीय राजा बने थे अगले। तो हरिचंद प्रथम वो राजा थे भाई जिसने जो है रियासत की स्थापना की थी। तो त्रिलोकचंद के पुत्र हरिचंद द्वितीय का इतिहास काफ़ी लंबा चौड़ा इतिहास है, तो इसको हम कल डिस्कस करेंगे। तो आज के सेशन में इतना ही करते हैं। उम्मीद है आप सभी को आज का सेशन पसंद आया होगा। तो अगर पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए Target Focus यूट्यूब चैनल को और बने रहिए हमारे साथ।